Redmi Note 10 Pro Keyboard Default Reset Setting. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है कीबोर्ड सेटिंग को रीसेट कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको भी कीबोर्ड सेटिंग रीसेट करना है अपने Xiaomi के डिवाइस पर, तो आज के इस वीडियो को पूरा ज़रूर से देख लेना। मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से जो है आप कीबोर्ड सेटिंग को रीसेट किया जा सकते हैं। ठीक है, तो अगर आपको भी रीसेट करना है तो वीडियो को पूरा ज़रूर से देख लेना। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके bell icon को क्लिक ज़रूर से कर लेना। यदि आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। सबसे पहले तो दोस्तों हमें कीबोर्ड सेटिंग को रीसेट करने के लिए जाना है सेटिंग के अंदर पे। ठीक है, आपका जो डिफ़ॉल्ट सेटिंग है उसी में आप जाना है। उसके बाद दोस्तों आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आ जाना है। नीचे में आपको मिलेगा ऐप्स का ऑप्शन। ऐप्स में जाए, उसके बाद जाइए मैनेज ऐप पर। मैनेज ऐप पर जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपना कीबोर्ड सर्च कर लेना है। तो मेरा जो कीबोर्ड है दोस्तों वो है जी बोर्ड। ठीक है, तो शो ऑल ऐप्स पर क्लिक करते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों आप यहाँ पर सर्च कीजिएगा अपना गूगल जी बोर्ड। तो कहाँ पर है, चलिए सर्च करते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे दोस्तों मुझे दिखाई नहीं दे रहा है, तो मैं शॉर्टकट तरीका अपना लेता हूँ। तो यहाँ पर हम क्लिक करेंगे जी बोर्ड, तो यहाँ पे हमें मिल चुका है जी बोर्ड। तो जी बोर्ड को सर्च करने के बाद फोर्स स्टॉप करना है, ओके करना है, क्लियर डेटा पर क्लिक करना है, क्लियर ऑल डेटा करके आपको ओके कर देना है। ठीक है, इस तरीके से रीसेट किया जाते हैं। क्लियर डेटा आपको करना होगा तभी आपका कीबोर्ड सेटिंग रीसेट होगा। उसके बाद जाइए परमिशन सारे के सारे यहाँ से अलाउ कर दीजिए। तो सारे परमिशन दोस्तों अलाउ करने के बाद आप यहाँ पर बैक कीजिए, मोबाइल को रिस्टार्ट कीजिए और चेक कीजिए कीबोर्ड सेटिंग रीसेट हो चुका होगा। अगर दोस्तों मान लीजिए आप यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं कीबोर्ड फॉर Xiaomi, ठीक है, तो आप उस पर जाइए, फोर्स स्टॉप करें, ओके कीजिए, क्लियर डेटा पर क्लिक करके मैनेज स्पेस पर जाइए, इस वाले बटन पर क्लिक करते हुए आपको क्लियर बटन पर क्लिक करना है और क्लियर कर देना है। ठीक है, तो इस तरीके से आप दोनों ही कीबोर्ड को क्लियर कर सकते हैं। अगर आप कोई एडिशनल कीबोर्ड यूज़ कर रहे हैं तो उसको सर्च करके क्लियर डेटा कर देना है। तो इस तरीके से आप जो है कीबोर्ड सेटिंग्स को क्लियर आप कर सकते हैं। तो बस उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching.